Welcome guys, आपका फिर स्वागत है एक नई क्लास के साथ। और आज की इस क्लास में हम यहाँ पर जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो बात करेंगे सहायक कृषि अधिकारी 2021-22, मतलब जिसका paper लगा था 28/5/2022 को, और इसकी ऑफिशियल Answer Key जो कि आज ही अपलोड की गई है 8 जुलाई को, तो इसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, पूरा यहाँ पर Paper सॉल्यूशन किया जाएगा जो कि ऑफिशियल Answer Key में यहाँ पर आपके दे रखा है। ठीक है, तो थोड़ा सा यहाँ पर पेशेंस रखें, डेढ़ सौ क्वेश्चन है तो डेढ़ सौ क्वेश्चन में थोड़ा सा टाइम यहाँ पर आपको लगेगा, तो थोड़ा फास्ट हम यहाँ पर कवर करेंगे सारी Answer Key को। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, इससे पहले जो भी यहाँ पर नई स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आने वाली जितनी भी यहाँ पर अपडेट है वो आपको मिलती रहे। तो फर्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर आपका कि छप्पन की पहाड़ी राजस्थान के कौन से भाग में अवस्थित है, तो वो होती है याद रखिएगा बाड़मेर। ठीक है, और इस रेड मार्क का मतलब है कि ये क्वेश्चन डिलीट माना गया है। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर डिलीट है, तो इसके बारे में हम कोई भी जिक्र नहीं करेंगे। छप्पन की पहाड़ी बाड़मेर में स्थित है। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर आपका डिलीट किया गया है, इसको हम छोड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। ठीक है, जो खमनोर है ये लूणी से संबंध इसका नहीं है, याद रखिएगा। आपको बताना था कि उद्गम स्थान है और उसका नदी से उनका सुमेलित होना चाहिए, बाकी तीनों ठीक है लेकिन खमनोर और लूनी गलत है। ठीक है, नेक्स्ट था कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्न से कौन सा सही सुमेलित है, और ऑप्शन नंबर ए और डी ये दोनों राइट है, बाकी जितने भी है वो सभी रॉन्ग है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे कि राजस्थान में इक्कीस सॉरी इकतीस दिसंबर 2020 के अनुसार सर्वाधिक आरक्षित वन, तो सर्वाधिक आरक्षित वन कहाँ पर स्थित है याद रखिएगा Udaipur में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछा गया था सुमेलित करना था, और इसमें आपको पूछा गया था सही उत्तर का चयन कीजिए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 4 है ये आपका बिल्कुल राइट आंसर है, यहाँ पर आप इसको मैच आउट कर सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि पशु जनगणना 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से किससे जनसंख्या सबसे अधिक है। तो अगर बात की जाए याद रखिएगा पशु जनसंख्या 2019 के अनुसार तो सबसे जो ज़्यादा पशु है उनकी संख्या आकलन की गई है वो की गई है बकरी, और इसका नाम कई बार पूछा गया है तो कापरा हिरकस, क्या नाम है इसका, कैप्रा हिरकस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि केसरबाग वन्यजीव अभ्यारण्य राजस्थान के कौन से जिले में अवस्थित है, तो केसरबाग जो वन्यजीव अभ्यारण्य याद रखिएगा ये धौलपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछा गया था कि राजस्थान सरकार ने किस वर्ष राजस्थान राज्य पर्यावरण नीति राजस्थान स्टेट एनवायरनमेंट पॉलिसी बनाई थी, तो ये बनाई थी याद रखिएगा 2010 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि निम्नलिखित वर्षों में से किस वर्ष के अकाल में राजस्थान की सर्वाधिक जनसंख्या प्रभावित हुई। ठीक है, कौन से अकाल से सर्वाधिक प्रभावित हुई थी, तो वो याद रखिएगा जो अकाल पड़ा था 2009 से 10 के मध्य। ठीक है, सबसे ज़्यादा नुकसान इसी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि मरु विकास कार्यक्रम की जो शुरुआत की गई थी, इसका प्रारंभ था, ये कब किया गया था? तो उन्नीस सौ सतहत्तर से अठहत्तर, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान की अंतर्राज्यीय सिंचाई परियोजनाएं नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए और सी, ठीक है, इसके अलावा जो भी है वो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि राजस्थान का जिला जिसकी 2001 से 2011 के मध्य दस की जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है, ठीक है, दस की जनसंख्या वृद्धि यहाँ पर पूछी गई थी और ये सर्वाधिक है बाड़मेर की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको फिर से यहाँ पर बता दिया गया है कि यहाँ पर जो भी साइन किया गया है ये है डिलीट क्वेश्चन, मतलब बोर्ड के द्वारा जो क्वेश्चन डिलीट किया गया है उसके बारे में हम कोई भी डिस्कस यहाँ पर नहीं करने जा रहे हैं, तो इसको यहाँ पर डिलीट माना गया है। तो आप भी, आप जो मैच कर रहे हो उसमें भी इसको डिलीट काउंट कर ले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछा गया था कौन सा युग्म गलत है, तो गौतमेश्वर Udaipur में नहीं है, ये गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि बागोर के बारे में निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, तो यहाँ पर दोनों ही याद रखिए, दोनों ही कथन सही है। तो एक बार पढ़ लेते हैं कि बागोर लघु पाषाण उपकरण मिले हैं यहाँ पर, ठीक है, लघु पाषाण उपकरण यहाँ पर मिले हैं बागोर सभ्यता से, और वी एन मिश्र उत्खननकर्ताओं में से एक थे, मतलब इसको खोदने का जो कार्य किया गया था उनमें से वी एन मिश्र भी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछा गया था कि राजस्थान में निम्न में से किस गणतंत्र गणतांत्रिक जनजाति के सर्वाधिक सिक्के यहाँ पर प्राप्त हुए हैं, तो मालव जाति के। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि कोकिल देव किस वंश से संबंधित है, तो कछवाहा वंश से है, ठीक है, कोकिल देव है कछवाहा वंश से इनका संबंध माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि किस मेवाड़ के शासक ने चित्तौड़गढ़ किले की मरम्मत करवाई थी, ठीक है, यहाँ पर पूछा गया मरम्मत किसने करवाई थी, उसकी रिपेयरिंग किसने करवाई थी, ठीक है, ना कि किसने बनाया था ये नहीं पूछा गया, केवल उसकी मरम्मत किसने करवाई थी, तो महाराणा जगत सिंह के द्वारा करवाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि नवंबर उन्नीस सौ चौवालीस में आयोजित जोधपुर नगर पालिका चुनाव में नगर पालिका बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने थे, तो वो बने थे द्वारकादास पुरोहित, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे स्वामी गोपाल दास जी 1907 ईस्वी में हितकारिणी सभा की स्थापना कहाँ की गई थी, याद रखिए गोपाल दास जी के द्वारा हितकारिणी सभा, तो इसकी शुरुआत की गई थी चूरू से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछा गया है कि निम्न से किस समिति के अनुशंसा पर मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय किया गया था, तो याद रखिएगा मत्स्य संघ का जो विलय किया गया था राजस्थान में, ये किया गया था शंकर राव देव समिति के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा समुदाय अपने मंदिरों के लिए बडेर पद का प्रयोग करता है, ठीक है, तो ये बड़ा ये है, ये आई माता से संबंधित है और ये जो समुदाय है वो होता है सिरवी जाति, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी बात करेंगे, यहाँ पर आपको पूछा गया है निम्न में से कौन तीन बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे थे। ठीक है, कौन तीन बार रहे थे? तो याद रखिए वो रहे थे भैरव सिंह शेखावत। त्रिलोक हीरानंद साहिबराम रामजी दास ने देसी रियासत के चित्रकार थे। मतलब ये किस रियासत से इनका संबंध माना गया है? तो याद रखिए इनका जो संबंध माना गया है ये माना गया है jaipur रियासत से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि राग कल्पद्रुम का रचनाकार कौन है? तो वो है याद रखिए कृष्णानंद व्यास। राग कल्पद्रुम का जो रचनाकार है वो कौन है? कृष्णानंद व्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि नाना साहब का झालरा और इब्राहिम का झालरा जलाशय किस किले में स्थित है? तो तारागढ़ अजमेर में स्थित है। दोबारा से देख लीजिए, नाना नाना साहब का झालरा, इब्राहिम का झालरा, ये दोनों ही जलाशय कहाँ पर स्थित है? याद रखिएगा तारागढ़ अजमेर में स्थित है। दादू पंथ की नागा शाखा किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो सुंदरदास के द्वारा। नागा शाखा की जो स्थापना की गई थी ये सुंदरदास जी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस लोक देवता का मुख्य मंदिर कोलू मतलब कोलूमंड फलोदी जोधपुर में स्थित है? तो वही याद रखिएगा बाबूजी का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि राज राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी बीकानेर द्वारा कौन सी पत्रिका का प्रकाशन किया जाता है? ठीक है, तो जागती जोत का। पुरवाई से आपका क्या तात्पर्य है या फिर पुरवाई किसे कहते हैं? तो पूर्व से पश्चिम की ओर चलने वाली हवाएं क्या कहलाती है? पुरवाइयाँ कहलाती है। तो अब आपका यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन आ चुका है, मतलब सेकंड जो सेक्शन है, मतलब एग्रीकल्चर वाला पोर्शन है, ये आ चुका है, राजस्थान का यहाँ पर ख़त्म होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर बात करेंगे मैक्रोनी गेहूँ। तो मैक्रोनी गेहूँ का जो नाम है वो बोलते हैं इसे हम ट्रेटिकम ड्यूरम। क्या बोलते हैं? मैक्रोनी वीट को ट्रेटिकम ड्यूरम। मृदा अपरदन के निम्न प्रकार को प्रथम से अग्रिम, मतलब मृदा अपरदन जो किया जाता है उसका यहाँ पर आपको स्टेप बतानी थी। सबसे पहले कौन सा आता है, फिर कौन सा आता है, ऐसे। ठीक है, तो सबसे पहले आता है याद रखें स्प्लेस, उसके बाद में कौन सा आता है बताइए? स्प्लेस, सीट, रिल और गली। सबसे पहला आता है स्प्लेस, फिर आता है सीट, फिर आता है रिल और लास्ट में आती है गली। ठीक है, इसको आप मैच कर सकते हो। इसका option number second option right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि एक हेक्टेयर सेंटीमीटर पानी कितने लीटर पानी के समकक्ष होता है? तो याद रखिए यहाँ पर आपको पूछा गया सेमी में, एक हेक्टेयर सेमी में, तो ये होता है एक लाख लीटर के बराबर। गन्ने की फसल की कुल जलमांग कितनी है, वाटर रिक्वायरमेंट कितनी होती है? तो ये आपको बताया था 1500 से 2500 mm होता है, तो 1500 और 2500 के बीच में आता है 200 mm। तो इसको पहले भी आपको बता दिया गया है कि याद रखिएगा, सॉरी यहाँ पर सेंटीमीटर में दे रखा है तो क्या है 200 से 300 सेंटीमीटर। ठीक है, इसका क्या है टोटल वाटर रिक्वायरमेंट है, कुल जल मांग है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला था और इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट है वो गलत आंसर करके आए हैं। तो याद रखिएगा यहाँ पर पूछा गया था कि कितने मिमी से अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला दिवस फसल वर्षा दिवस कहलाता है। तो याद रखिएगा केवल अगर बात की जाए वर्षा दिवस तो वर्षा दिवस होता है ढाई एम एम से अगर अधिक बरसात होती है उसे हम केवल कहते हैं वर्षा दिवस। लेकिन अगर आपको पूछा जाता है फसल वर्षा दिवस तो फसल वर्षा दिवस उसको हम कहेंगे जब जो चौबीस घंटे में जो बरसात होने वाली है उसकी मात्रा कितनी होनी चाहिए, पाँच मिलीमीटर होनी चाहिए। ठीक है, ढाई किसकी होती है, केवल फसल सॉरी वर्षा दिवस होती है, रेनी डे की होती है। लेकिन अगर आपको पूछा जाता है फसल वर्षा दिवस तो फसल वर्षा दिवस पाँच एम एम मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको पूछा गया है कि अर्ध शुष्क क्षेत्रों में वर्षा या अधिकतम वाष्पोत्सर्जन अनुपात क्या कहलाता है। तो याद रखिएगा यह होता है जो अनुपात है, जो रेशियो रखा गया है वो रखा गया है ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो से ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि दो हेक्टेयर क्षेत्र के लिए शाकनाशी की व्यापारिक मात्रा की गणना के लिए आपको यहाँ पर कुछ दे रखी थी वैल्यू और इसके अकॉर्डिंग आपको जो फॉर्मूला है उस पर आपको यहाँ पर रख के निकालना था और इसका जो राइट आंसर आपको आएगा जब आप फॉर्मूला में इसको रखोगे वैल्यू को तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, फोर्टी ग्राम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि प्रोटीन की मात्रा के आधार पर क्रमबद्ध कीजिए। ठीक है, सबसे कम किस में है, सबसे ज़्यादा किस में है, ये आपको क्रम बताना था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ए बी डी। ठीक है, आप मैच आउट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सभी को पता है। अगर बात करेंगे प्रोटीन तो प्रोटीन सबसे ज़्यादा किस में होती है, सोयाबीन में होती है, ये सभी को पता है। ठीक है, अगर बात करेंगे सबसे कम किस में होती है तो बताइए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर बात करेंगे सबसे कम किस में होती है तो सबसे कम होती है चावल में, उससे ज़्यादा होती है गेहूं में, उससे ज़्यादा होती है मूंगफली में और सबसे ज़्यादा होती है सोयाबीन में। ठीक है, इसीलिए तो इसे वेजिटेबल मीट कहा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे संकर धान की बीज दर कितनी है, तो आप सभी को पता है हाइब्रिड जो राइस है इसकी पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टर बीज दर मानी गई है। आलू में हरापन रोकने के लिए या फिर जो ग्रीनिंग की प्रोसेस होती है उसको रोकने के लिए कौन सी प्रैक्टिस की जाती है एग्रीकल्चर प्रैक्टिस से, तो वो की जाती है याद देखिए अर्थिंग अप, मतलब मिट्टी चंदाई जाती है ताकि जो आलू के कंद है वो हरे नहीं पड़े। और हरे किसके कारण पड़ते हैं, सोलेनिन नामक वर्ण के कारण ये हरे पड़ जाते हैं। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चुकंदर किस कुल से संबंधित है, तो आप सभी को पता है पालक हो, चुकंदर हो, ये सभी क्या है, चिनोपोडिया से संबंध इनका रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि बीज का वास्तविक मान, मतलब रियल वैल्यू आपको यहाँ पर निकालनी थी, क्योंकि यहाँ पर आपको जो वैल्यू दी रखी है शुद्धता की अस्सी परसेंट और अंकुरण यहाँ पर दे रखा है सत्तर परसेंट।
ठीक है, तो दोनों को काउंट यहाँ पर आप कर सकते थे आसानी से, इसमें कोई दिक्कत किसी को भी नहीं आई थी क्योंकि सिंपल सा फॉर्मूला है। ठीक है, छप्पन इसका राइट आंसर माना गया है। एग्री सिल्वीकल्चर किसे संदर्भित करता है या फिर किसे रिफर करता है? तो एग्री मतलब होता है फसल, सिल्वी मतलब होता है वृक्ष। ठीक है, तो फसल और वृक्ष का संबंध ही क्या कहलाता है? एग्री सिल्वीकल्चर कहलाता है। ऐसी कौन सी फसल है जिसे तेल और रेशा दोनों प्राप्त किया जाता है? तो याद रखिए वो कौन सी है? अलसी है। तेल और रेशे के लिए ये क्वेश्चन कई बार आपको जेट में पूछा गया था, तो इसको तो आपने किसी ने भी गलत नहीं किया होगा। ठीक है, आई थिंक. तो इसका राइट आंसर क्या है? अलसी। मृदा निर्माण का सक्रिय कारक कौन सा है? ये आपको ट्वेल्थ की बुक में सीधा स्पष्ट दिया गया है, तो इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। जलवायु एवं जैवमंडल। उप स्तर निदान सूचक सन स्तर क्या कहलाता है? तो एंडोपेडोन कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि शुष्क क्षेत्र की लवण प्रभावित मृदाओं की किस मृदा गण में वर्गीकृत किया गया है? तो वो है याद रखिए एरेडिसोल, शुष्क क्षेत्र की। ठीक है, एरेडिसोल। मृदा में कार्बनिक पदार्थ किस तत्व के स्थिरीकरण को कम करता है? तो याद रखिए ये करता है फास्फोरस के स्थिरीकरण को, फास्फोरस के फिक्सेशन को कम करता है। तांबे की कमी या कॉपर की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो कॉपर होता है, याद रखिए कॉपर की कमी से डाइबेक रोग होता है, डाइबेक रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया था कि मृदा में सूक्ष्म पोषक तत्वों का डीटीपीए निष्कर्षण परीक्षण किसके द्वारा दिया गया था? तो याद रखिएगा ये जो टेस्ट किया गया है डीटीपीए एक्सट्रैक्शन, ये दिया गया था लिंड से और नॉर्वेल के द्वारा। अब यहाँ पर आपको पूछा गया है कि नॉन एडिबल ऑयल केक मतलब खाद्य खली होती है, एक होती है नॉन खाद्य खली जिसे खाया नहीं जा सकता आसानी से, तो उसे हम बोलते हैं याद रखिएगा गैर खाद्य खली, तो वो है अरंडी की। एक होती है महुआ की, ये ज़्यादातर यही आपको ऑप्शन में मिलता है, या तो महुआ मिलेगी या फिर अरंडी आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, इन दोनों का आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि कौन सा स्वपोषी सूक्ष्म जीवाणु अकार्बनिक पदार्थों के ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त करता है? तो वो होता है याद रखिएगा कीमो ऑटोट्रॉप्स। जिप्सम का उपयोग किस प्रकार की मृदाओं के सुधार के लिए किया जाता है? तो जिप्सम का प्रयोग किया जाता है सारी मृदाओं के सुधार के लिए। निम्न में से किस मृदा की कुल रंध्रावकाश सबसे अधिक होता है? तो वो होता है याद रखिएगा, अगर आपको रंध्रावकाश पूछा जाता है तो क्ले आपको ध्यान रखना है कि क्ले में सबसे ज़्यादा होता है, तो क्ले दोमट मृदा होती है, उसका जो पोरोसिटी है या रंध्रावकाश है ये सबसे ज़्यादा होता है। मृदा में नमी ज्ञात करने के लिए काम में लिया जाने वाला टेंसियोमीटर मृदा की किस स्तर तक मृदा नमी तनाव कार्य करेगा? तो आप सभी को पता है जो टेंसियोमीटर याद रखिएगा ये zero point eight five atmosphere pressure पर काम करता है। ठीक है, तो आसानी से इसको भी आपने कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि छोटे एवं मध्य आकार के खेत में भूमि ग्रेडिंग के लिए पशु शक्ति के उपयोग से सबसे कुशल यंत्र कौन सा है? तो होता है बक स्प्रेकर। ठीक है, स्क्रेपर। एक सिंचाई चैनल या कुएं के आउटलेट स्रोत पर अपेक्षाकृत उच्च प्रवाह को मापने के लिए निम्न उपकरणों में से कौन सा सर्वश्रेष्ठ होता है? तो वो होता है याद रखिए रेक्टेंगुलर या फिर आयताकार वियर।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि पानी की दबाव या हेड के निरपेक्ष किस प्रकार का पंप पानी की समान मात्रा का निर्वहन करता है, तो वो होता है याद रखिएगा रेसिप्रोकेटिंग पंप। कौन सा होता है? रेसिप्रोकेटिंग पंप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि गेहूं में बौनेपन का जो जीन है वो कौन सा है, तो आप सभी को पता है नोरिन टेन। ठीक है, और डीजीवू किस में होता है? धान में होता है, काफ़ी सिक्सटी ज्वार वगैरह में होता है। और टेक्सास क्या है बताइए? टेक्सास आधार है, इसको छोड़ सकते हो। नोरिन टेन याद रखिएगा गेहूं में बौनेपन के लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा रोग बाजरा बीज उत्पादन में आपत्तिजनक रोग के रूप में जाना जाता है? तो बाजरा का जो सबसे फेमस रोग है वो होता है अरगट रोग। ठीक है, जो कि एक आपत्तिजनक रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि उत्परिवर्तन जो जंगली प्रकार सामान्य फिनोटाइप को उत्परिवर्तित रूप दुर्लभ फिनोटाइप में परिवर्तित करते हैं, ऐसे जो म्यूटेशन होते हैं, उत्परिवर्तन होते हैं, वो क्या कहलाते हैं? फॉरवर्ड या फिर अग्रिम उत्परिवर्तन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि वंशानुगति के दौरान जीनों के एक साथ रहने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है, तो उसे हम कहते हैं जेनेटिक लिंकेज या आनुवंशिक सहलग्नता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी पीढ़ी सॉरी कौन सी विधि या विधियों का उपयोग वियोजित पीढ़ियों के प्रबंध हेतु नहीं किया जाता है, नहीं किया जाता है, तो याद रखिएगा मास सिलेक्शन का प्रयोग नहीं किया जाता है, लेकिन पेडिग्री और बैक क्रॉस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि ग्रो आउट टेस्ट किसके लिए किया जाता है, तो ग्रो आउट जो टेस्ट किया जाता है ये किया जाता है जेनेटिक प्योरिटी या आनुवंशिक शुद्धता का ज्ञात करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि निम्न में से किस जीन पूल की जैविक प्रतिक्रियाओं में संकरण आसान है संतान में बिना किसी उर्वरता की समस्या के, वो होता है प्राइमरी जीन पूल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया कि निम्न में से कौन सा दलहनों में मुख्य प्रजनन उद्देश्य है, तो मुख्य जो प्रजनन उद्देश्य है वो होता है याद रखिएगा फ्लोवरिंग सिंक्रोनाइजेशन और नॉन सेटरिंग। क्या होता है? पुष्पन समकालीनता और नॉन सेटरिंग। सेटरिंग की समस्या जैसे कि अगर बात करता हूँ छिटकने की समस्या, ठीक है, सेटरिंग क्या होता है? छिटकने की समस्या, तो यहाँ पर पूछा गया नॉन सेटरिंग। ठीक है, तो नॉन सेटरिंग किसकी होती है? वो विशेषता दलहनों की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि कौन सा चयन व्यक्त भिन्नता के माध्य की करीब के इष्टतम लक्षण प्रारूप का समर्थन करता है, तो वो होता है याद रखिएगा स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन या स्थिर सिलेक्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि एफ वन संतति की अपने बेहतर जनक से श्रेष्ठता क्या कहलाती है, तो उसे हम कहते हैं हेटेरोबेल्टियोसिस या फिर कटिबंध संकरोज। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि जी एन जी इक्कीस इकहत्तर किसकी किस्म है, तो ये होती है याद रखिएगा चने की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि फल पकाने के लिए उत्तरदायी जीन कौन सा होता है या फिर हार्मोन कौन सा होता है, तो ये तो लगभग आपको सभी एग्जाम में पूछा जाता है। कृषि की जितनी भी यहाँ पर एग्जाम होती है, चाहे वो जेट हो, आई सी आर हो, बी एच यू हो या फिर डबल ए हो, ए हो, तो ये क्वेश्चन कॉमन है, सभी को आता है। फल पकाने के लिए इथाइलिन गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था सुमेलित यहाँ पर करना था, तो यहाँ पर आप सुमेलित कीजिए।
ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर माना गया है। आप इसको मैच कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर बात करूंगा मैं जैसे कि एब्सिसिक अम्ल क्या होता है, स्ट्रेस हार्मोन होता है। क्या है एब्सिसिक अम्ल, क्या है, स्ट्रेस हार्मोन है। इंडोल ब्यूटेरिक मतलब आईबीए, तो आईबीए का आप सभी को पता है रूटिंग के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, रूटिंग के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कोश का विभाजन कौन करेगा बताइए। सबसे पहले तो ये बताइए कि जिब्रेलिक अम्ल क्या करेगा। यहाँ पर हो चुका है, सुसुप्तावस्था तोड़ चुका है। जिब्रेलिक अगर अम्ल की अगर बात करेंगे तो ये क्या करता है, याद रखिएगा, सुसुप्तावस्था को तोड़ता है, जी ए थ्री जिसे हम बोलते हैं। तो ये क्या करता है, डोरमेंसी को ब्रेक करता है। और जी ए टेन की अगर बात करेंगे तो ये क्या करता है, तो ये करता है, याद रखिएगा, कोशिका विभाजन की शुरुआत। ठीक है, तो यहाँ पर इसे मैच कर सकते हो, इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर आप बात करेंगे next question, diffusion pressure deficit मतलब डीपीडी ऑफ सेल किसके बराबर होती है, तो ये होती है, याद रखिएगा, osmotic pressure plus turgor pressure, OT plus TP, OT plus TP, ये दोनों के बराबर क्या होती है, डीपीडी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि भारत में निर्मित नैनो यूरिया कणों की भौतिक आकार सीमा एनएम क्या होती है, तो ये होती है, याद रखिएगा, ट्वेंटी से fifty NM nanometre. Nano technology शब्द है, इसका सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया था, याद रखिएगा नोरियो तानिगुची। इसके नाम से ही इनका नाम यहाँ पर रखा गया है नैनो टेक्नोलॉजी। ठीक है, तो नैनो टेक्नोलॉजी की जो शुरुआत की गई थी या फिर सर्वप्रथम दिया किसके द्वारा गया था, ये नोरियो तानिगुची ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि प्रेक्षणों के योग को प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देने पर प्राप्त मान क्या कहलाता है, तो उसे हम कहते हैं मीन या माध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि सह संबंध गुणांक या फिर कोरिलेशन कोएफिशिएंट की जो माप होती है, यूनिट होती है, वो क्या होती है, याद रखिएगा, माइनस एक से प्लस एक के मध्य इसका जो वैल्यू आती है, निष्कर्ष आता है, उसकी रेंज क्या है, माइनस एक से प्लस एक। ठीक है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि यादृच्छिक खंड अभिकल्पना आरबीडी में टी उपचार आर प्रकृति के त्रुटि की स्वतंत्रता कोटि की गणना की जाती है, उसका फॉर्मूला क्या है, R minus one T plus one, sorry T minus one. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि ऐसी कौन सी सब्जी है जिसकी जो जड़ें है वो सबसे गहरी जाती है या फिर बहुत गहरी जाती है, तो याद रखिए जो कुकुरबिट्स है इनकी जड़ें क्या होती है, गहरी होती है। कुकुरबिट्स है इनकी जड़ें क्या होती है, गहरी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि मुख्यतः किस बीज सैया को सर्दियों में तैयार किया जाता है, तो सर्दियों में तैयार किया जाता है उसे हम बोलते हैं, याद रखिएगा, सीड बेड को डूबी हुई या फिर संकन क्यारी, क्या कहते हैं, संकन नर्सरी बेड। नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर कि प्राइड ऑफ इंडिया किसकी किस्म है, तो पत्ता गोभी की है, काफ़ी फेमस वेराइटी है प्राइड ऑफ इंडिया पत्ता गोभी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गलत माना गया है, सॉरी यहाँ पर डिलीट माना गया है बोर्ड के द्वारा लीफ कर्ल, क्योंकि आप सभी को पता है लीफ कर्ल होता है वायरस के द्वारा, लेकिन कुछ यहाँ पर ऐसी भी फसलें हैं जिनमें ये क्या होता है, अदर के द्वारा भी होता है, इसलिए इसको यहाँ पर डिलीट माना गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि शीघ्र उत्पादित होने वाली सब्जी कौन सी है, तो वो होती है याद रखिए रेडिश या मूली। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि बगीचा लगाने की सर्वाधिक आसान व प्रचलित विधि कौन सी है, तो याद रखिए सबसे जो कॉमन विधि है वो होती है वर्गाकार या स्क्वायर मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि धनिए के सूखे बीजों में कितने प्रतिशत ऑयल पाया जाता है, तेल पाया जाता है, तो वो पाया जाता है जीरो पॉइंट वन से वन परसेंट के मध्य। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया ग्लेडियोलस में प्रवर्धन या प्रोपेजेशन है ये किसके द्वारा किया जाता है, तो कॉर्म के द्वारा किया जाता है। इसे आप जिससे से याद रख सकते हो, ग्लेडियोलस में जो प्रवर्धन होता है ये कॉर्म या घनकंद के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? घनकंद के द्वारा किया जाता है। लोन में फेरी रिंग समस्या किस कारण होती है, तो याद रखिए ये होता है सोइल बोर्न फंगाई फंजाई। ठीक है, ये किसके द्वारा होता है? फफूंद के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर राइट आंसर इसका, सॉरी इसे भी यहाँ पर डिलीट माना गया है क्योंकि इसके एक से अधिक राइट आंसर थे, एक से अधिक राइट आंसर होने की वजह से इसे डिलीट माना गया है बोर्ड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि पूसा मधुरस किसकी वैरायटी है, तो ये होती है खरबूजा की वैरायटी होती है। बैंगन में लिटिल लीफ का वाहक कौन सा है, वेक्टर कौन सा है या फिर ट्रांसमिटेड इसके किसके द्वारा किया जाता है, तो वो होता है याद रखिए लीफ होपर, पत्तीदार फुदका। पूसा ऑल ग्रीन किसकी किस्म है, ये भी काफ़ी फेमस है पालक की, पूसा ऑल ग्रीन पालक की किस्म है। मिर्च में तीखापन का कारण क्या होता है, कैप्सेसिन के कारण होता है। ठीक है, कैप्सेसिन के कारण इसमें तीखापन पाया जाता है। पैकेजिंग में इथाइलिन के अवशोषण का उपयुक्त उदाहरण कौन सा होता है, तो होता है केमेनोफोर या पोटेशियम परमैंगनेट। ठीक है, सूर्या किसकी वैरायटी है, तो ये आप सभी को पता है जो सूर्या है पपीते या फिर पपाया की वैरायटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि सीए स्टोरेज या सीए भंडारण किस पद्धति पर आधारित है या फिर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ये करता है ऑक्सीजन को कम करना और कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता। किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑक्सीजन की कमी और सी ओ टू की अधिकता पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि तैयार जैम में अपघटित शर्करा या फिर इन्वर्ट शुगर कितनी परसेंट होनी चाहिए या फिर कितने परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो याद रखिए जो इन्वर्ट शुगर है ये फोर्टी परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए। कितनी नहीं होनी चाहिए? फोर्टी परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि प्रसंस्करण के उपरांत डब्बों को तेज़ी से ठंडा किया जाता है, मतलब जब प्रोसेसिंग कर ली जाती है तो उसे तुरंत ठंडा किया जाता है, ये क्या जाता है थर्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर। कितने पर? थर्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे कि उच्च दबाव ड्रिप सिंचाई किस दबाव पर कार्य करता है, तो ये करता है थर्टी पी एस I या इससे अधिक पर।
उच्च दबाव जो ड्रिप होता है ये क्या करता है, किस कितने प्रेशर पर काम करता है, थर्टी पी एस आई या इससे अधिक पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिलीट माना गया है क्योंकि इसका भी यहाँ पर एक से अधिक राइट आंसर है। ठीक है, इसलिए इसे डिलीट माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे सूट गाल किस फसल का कीट है। तो याद रखिए सूट गाल है ये किसका होता है, आंवले का रोग है, सॉरी आंवले का इंसेक्ट है। सेपोनिन निम्न में से किसका सक्रिय घटक है, तो ये आपको पहले भी बता चुके हैं कि जो सफ़ेद मूसली है इसमें जो हानिकारक पदार्थ होता है वो होता है सेपोनिन। तो सेपोनिन सफ़ेद मूसली, सेपोनिन सफ़ेद मूसली। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि अदरक की इनमें से कौन सी किस्म नहीं है, तो आप सभी को पता है कि कृष्णा और कंचन काफ़ी फेमस वेराइटी है। किसकी होती है, कृष्णा और कंचन आंवले की वेराइटी होती है। तो यहाँ पर यही तो पूछा था कि अदरक की कौन सी नहीं है, तो कृष्णा नहीं है। बाकी जितनी भी है सुप्रभा है, सुरुचि है और वर्धा है, ये सभी क्या होती है, अदरक की किस्में होती है, वेराइटीज़ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि, कि पौधे के भाग का चयनात्मक और पूर्ण रूप से हटाना क्या कहलाता है, तो उसे हम कहते हैं थिनिंग या विरलन। पौधे के भाग का चयन करना और या फिर उसे पूर्ण रूप से हटाना क्या कहलाता है, थिनिंग या विरलन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री गणेश किसकी किस्म है, तो ये तो आपको पता होना चाहिए कि श्री गणेश ग्लेडियोलस की किस्म है। किसकी है, ग्लेडियोलस की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि क्राइसेंथेमम चार्म, क्राइसेंथेमम चार्म किसकी वैरायटी होती है, तो याद रखिए गेंदे की होती है और कौन से, इरेक्टा वाले की, टेगेटस इरेक्टा की होती है। किसकी होती है, टेगेटस इरेक्टा की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था डाटा से संबंधित 2017-18 के अनुसार कुल औद्यानिक फसलों का उत्पादन कितना है, तो 311 मिलियन टन। वन संरक्षण अधिनियम फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट कब दिया गया था या कब स्वीकार इसे किया गया था, पास कब किया गया था, 1980 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है वानिकी की वह शाखा जिसमें विभिन्न आयामों को ज्ञात किया जाता है उसे हम कहते हैं फॉरेस्ट मेंसुरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि कौन सा गलत है, तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन गलत है, बाकी जितने भी है वो सभी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय कृषि बाजार की कार्यान्वयन एजेंसी है, तो वो होती है याद रखें small farmers agri business consortium. ठीक है, मतलब लघु कृषक कृषि व्यापार संघ, जो किसके अंतर्गत कार्य करता है, राष्ट्रीय कृषि बाजार की एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि प्रीमियम के रूप में सभी खरीफ फसलों के लिए किसानों को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अनुसार कितना प्रतिशत भुगतान किया जाता है, तो वो होता है याद रखिएगा दो परसेंट। रबी के लिए डेढ़ परसेंट है, खरीफ के लिए दो परसेंट है और जो बागवानी फसलें हैं उनके लिए पाँच परसेंट है। ये होता है याद रखिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि कृषि व्यवसाय में प्रस्तावित परिवर्तन के लिए लाभ में अपेक्षित परिवर्तन की गणना के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो पार्शियल बजट का। किसका प्रयोग किया जाता है, आंशिक बजट या पार्शियल बजट का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि लघु एवं मध्यम अवधि के ऋण आपूर्ति के संदर्भ में सहकारी बैंकों की राजस्थान राज्य में संरचना क्या है, मतलब इनकी स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर बतानी थी। तो लघु और मध्यम अवधि के जो ऋण दिए जाते हैं, लो, लोन दिए जाते हैं, ये किसके द्वारा दिया जाता है? याद रखिएगा त्रिस्तरीय संरचना के द्वारा दिए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि कृष्ण कृषि विपणन सलाहकार भारत सरकार द्वारा प्रदत्त मानकों के आधार पर ग्रेडेड कृषि उत्पादों पर लेबल लगाता है। जो जो लेबल लगाया जाता है ये किसके द्वारा लगाया जाता है? एगमार्क के द्वारा। एगमार्क उन्नीस सौ सैंतीस। ठीक है, तो इसी एगमार्क के द्वारा लेबल्स लगाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि अनुभव आधारित अधिगम, अनुभव आधारित प्रशिक्षण, तो इसका यहाँ पर आपको सही क्रम बताना था, ये किसके अवयव है। ठीक है, तो ये होते हैं स्टूडेंट रेडी के यहाँ पर अवयव है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि एसमिंगन के अनुसार प्रसार के दर्शन के लिए संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही नहीं है, मतलब गलत आपको यहाँ पर मैच करना था, तो फर्स्ट ऑप्शन गलत है, बाकी जितने भी है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है <clears throat> कि ग्राम पंचायत की ग्राम सभा के सदस्य कौन कौन होते हैं, तो ग्राम पंचायत की ग्राम सभा के सदस्य केवल मतदाता सूची में पंजीकृत ग्रामवासी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में विलय किया गया था, मतलब किस कार्यक्रम में इनको विलय किया गया था, तो ये किया गया था ट्राइसेम में। किसको? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया था अध्यापन और अध्यापन प्रक्रिया का सही क्रम। तो इसका सही क्रम क्या होता है? याद रखिए, attention, interest, desire, conviction, action और सेटिस्फैक्शन, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि संचार के निम्न में से किस मॉडल में श्रोताओं की प्रतिक्रिया, ऑडियंस रेस्पॉन्स और फीडबैक, ये किसके मॉडल में आते हैं? याद रखिए ये आते हैं लिगेंस के मॉडल में। फ्रिजवाल गाय किसका क्रॉस है? तो इसी के नाम से एच एफ और वाल, मतलब साहिवाल, एच एफ और साहिवाल का क्रॉस ही क्या है? फ्रिजवाल है। मारवाड़ी किसकी नस्ल है? तो याद रखिए जो मारवाड़ी है ये ऊँट की भी होती है, घोड़े की भी होती है और बकरे की भी होती है। तो इसका राइट आंसर क्या है? मारवाड़ी किसकी नस्ल है? बकरी, ऊँट और घोड़ा सभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछा गया है कि अविसान भेड़ ये कितनी नस्लों का क्रॉस है? तो ये तीन नस्लों का क्रॉस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में बकरियों की संख्या कितनी है? तो बीस पॉइंट एट फोर मिलियन। ठीक है, क्योंकि आपको पता है राजस्थान में सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो बकरियों की है और वो कितनी है? याद रखिएगा बीस पॉइंट आठ मिलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया कि गायों में सामान्यतः जो अपरा है या फिर प्लेसेंटा है ये कितने टाइम में गिर जाता है या फिर बाहर निकल आता है? तो लगभग चार से आठ घंटे के भीतर। कितने? लगभग चार से आठ घंटे के भीतर। आपने इसे चार से आठ या फिर छः से आठ घंटे पढ़ा होगा, तो याद रखिएगा छः से आठ घंटे। ठीक है, कि गाय के दूध में किस किसके कारण प्रोटीन, वसा और एस एन एफ घटने लगता है? तो याद रखिए जैसे जैसे गाय की आयु बढ़ेगी उसमें प्रोटीन और वसा या फिर एस एन एफ है इनकी मात्रा में भी क्या होता है, घटने लगती है या फिर अंतर देखने को मिलता है। भेड़ में सामान्य मध्यचक्र अवधि क्या होती है? तो आप सभी को पता है साढ़े सोलह से सत्रह दिन।
जो मध्य चक्र की अवधि है भेड़ में ये साढ़े सोलह से साढ़े सत्रह दिन, ठीक है। तो राइट आंसर क्या है इसका? फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है बछड़े में सींग रोदन डिसबडिंग किस उम्र में की जाती है? तो ये जब ये छोटे होते हैं, छोटे मतलब कितने, केवल जन्म के तीन से दस दिन के अंतर्गत या फिर इनके बाद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि चारे की फसलों को संरक्षित करने का आर्थिक एवं संतोषजनक तरीका क्या है? तो हे या फिर साइलेज, ये दोनों ही क्या है, चारे को संरक्षण करने की एक विधि है। हे बना दो या फिर साइलेज बना दो, ये दोनों ही क्या है, संरक्षित विधि है चारे की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिलीट माना गया है तो इसको हम छोड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि फफूंदी की परिवर्तनशीलता के तथ्य की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी एरिक्सन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि एकाश्री रतवा कौन सा है? तो होता है मेलेमसोरी लिनी। ओटोसियस रस्ट कौन सी है? याद रखिए मेलेमसोरी लिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि कौन सा एक बाध्यकारी परजीवी कवक नहीं है, कौन सा ओब्लिगेट पैरासाइटिक फंगस नहीं है? तो वो होता है अल्टरनेरिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि टेंटोक्स किस कवक द्वारा उत्पन्न होता है जो पौधे में धब्बे और क्लोरोसिस का कारण बनता है? तो वो होता है याद रखिए अल्टरनेरिया अल्टरनेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि फूल गोभी मोजेक वायरस का आकार क्या होता है? तो ये होता है याद रखिए स्फेरोइडल या गोलाकार, फूल गोभी मोजेक वायरस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि बाज सॉरी बाजरा का डाउनी मिल्ड्यू या फिर मृदुरोमिल आसिता रोग किसके कारण होता है? तो ये होता है स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला। जो डाउनी मिल्ड्यू रोग है बाजरे का वो होता है स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला के द्वारा होता है। प्रत्येक वायरस हमेशा होता है, या तो उसमें केवल डीएनए होगा या फिर उसमें केवल आरएनए होगा। वायरस में क्या होता है हमेशा, या तो केवल आरएनए होगा या फिर केवल डीएनए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि कौन सा सबसे व्यापक माइको पैरासाइटिक कवक है? तो होता है ट्राइकोडर्मा हर्जेनियम। कौन सा होता है? ट्राइकोडर्मा हर्जेनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिलीट माना गया है, इसके बारे में कोई डिस्कस यहाँ पर नहीं करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, निम्न युग में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो तीनों सही है, फोर्थ ऑप्शन है ये इनकरेक्ट है, तो यहाँ पर यही पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि सही युग में कौन सा है, सही सुमेलित है, एजोड्रिन मोनोक्रोटोफास, ये गलत है, बाकी जितने भी है, सॉरी ये सही है, बाकी जितने भी है वो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि खुरचने और चूसने वाले मुखांग किसमें पाए जाते हैं, मतलब रेस्पिंग और सकिंग टाइप, रेस्पिंग और सकिंग टाइप माउथ पार्ट है, ये किसमें पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं याद रहे थ्रिप्स में। किसमें? थ्रिप्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि कीटनाशक के दुष्प्रभाव के प्रति जागरूकता के लिए साइलेंट स्प्रिंग नामक जो पुस्तक है, बुक है, इसके राइटर कौन है? तो रिचेल कार्सन। याद रखिएगा साइलेंट स्प्रिंग काफ़ी फेमस बुक है और इसके जो राइटर है वो होते हैं रिचेल कार्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि गोभी के साथ सरसों गोभी के साथ सरसों ट्रे फसल के रूप में किस कीट के आकर्षण के लगाई जाती है, फिर किस कंट्रोल लगाई जाती है, किस कीट के कंट्रोल के लिए लगाई जाती है, तो वो होता है याद रखिएगा डायमंड बैक मोथ। ठीक है, गोभी प्लस सरसों को क्यों लगाया जाता है? ताकि गोभी में जो डीबीएम का अटैक होता है इसको कम किया जा सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, जिसमें आपको पूछा गया कि आम के बागों में पेड़ के चारों तरफ की मिट्टी की पलटाई किस कीट की प्यूपा अवस्था को नष्ट करने के लिए किया जाता है? तो ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि फ्रूट फ्लाई का अटैक है वो कम किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया कि टिड्डी की फेज अवस्था की अवधारणा किसने दी थी? तो उवरोव के द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया कि एरी रेशम कीट की प्रजाति है। ठीक है, एरी सिल्क वर्म स्पीसीज कौन सी है? तो वो होती है फिलोसेमिया रिसिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया कि कीटों की वह संख्या जिस पर कीट प्रबंधन का निर्णय लिया जाता है वह कौन सी स्टेज है? तो याद रखिए कीट प्रबंधन का जब निर्णय लिया जाता है तो वो अवस्था होती है ETL, economic threshold level. Next question आपको पूछा गया है, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है कि पौधों में कौन सा निमेटोड परजीवी सबसे पहले खोजा गया था? तो एंगुइना ट्रिटिसाई, जो कि गेहूं में ही खोजा गया था। और हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है कि वायरस जनित ग्रेप वाइन फैन लीफ बीमारी किसके द्वारा फैलाई जाती है? तो ये फैलाई जाती है जिफिनेमा के द्वारा, ग्रेप वाइन फैन लीफ जिफिनेमा के द्वारा फैलाई जाती है। तो यहाँ पर हमने 150 क्वेश्चन है टोटल, यहाँ पर उन्हीं क्वेश्चंस को किया है जो कि यहाँ पर आपकी ऑफिशियल Answer Key में दे रखे हैं। जितने भी यहाँ पर डिलीट थे उनको आपको बता दिया है, जितने यहाँ पर आंसर थे उनको यहाँ पर आपको बता दिया है। तो जैसे ही आपने इसको मैच किया है, आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पर राइट हो रहे हैं, तो आप वो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बता देना। ठीक है, वैसे कट ऑफ का कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, लेकिन फिर भी आपकी तैयारी कितनी है ये तो आपको इसका आकलन पता चल ही गया होगा। तो एक बार ज़रूर आपके शेयर ज़रूर करें कमेंट में कि आपके कितने क्वेश्चंस, ठीक है, माइनस मार्किंग के बाद में बचे हैं, उनको यहाँ पर करना है, कौन सी कैटेगरी में कितने क्वेश्चन है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, जब तक के लिए अच्छे से पढ़िए, अच्छे से रहिए।